एबी पी आनूंदो एग ये थापे एग ये राखे में बहुत बड़ी भूमिक आने भाई हैं एक हम एक प्रकार से फैटरलिजम का उत्तम उधारन इस सारी लड़ाई में हम लोग ने प्रस्तुत किया है साथियों आज हमारे देश के पुर्व प्रधानमत्री स्वर्गिय लालबादू सास्तुरी जी की पुन्डिती थी भी है मैं उन्हें अपनी भावमिनी स्रधानली अर्पित करता हूँ 1965 में सास्तुरी जी ने administrative service की एक conference में एक महत्वपुन बात कही थी जिसका जिक्र मैं यहां आपके सामने करना चाहता हूँ उन्होंने कहा था कि तह बेशिक आइडिय ओगवर्नांस as I see it, is to hold the society together so that it can develop and march towards creation, march towards certain goals The task of the government is to facilitate this evolution, this process. मुझे संतोष है कि कोरोना के इस संकटकाल में हम सभी ने एक जूट होकर काम किया जो सीख लालबादू सास्त्रीजे ने दी थी उसी पर चलने का हम समने प्रयास किया और इस दर्म्यान सम्वेदिन सिल्टा के साथ परीद फैसले भी किये गए जरूरी समसाधन भी जुटाए गए और देश की जनता को निररतर हम लगाता जागरूग भी करते रहे और आज इसी का प्रणाम है कि भारत में कोरोना का संक्रमन वैसा नहीं है और नहीं वैसा फैला है जैसा दुनिया के अन्य देशों में हमने देखा है जितनी गवराहत और चिनता साथ आठ महिने पहले देश वास्यों में थी अब लोग उससे बहार निकल चुके हैं यह अच्छी स्थिती है लेकिन केरलेस नहीं हो जाए यह भी हमें चिनता करनी है देश वास्यों में बढ़ते विश्वास का प्रभाव आर्थी गतिविध्यों पर भी सकारत्मा गुरूप से दिखाई दे रहा है मैं आपके राज्य प्रशासन की भी दिन राज जुटे रहने के लिए प्रसंसा करता हूँ साथियों अब हमारा देश कोरोना के खिलाब लड़ाई में एक निर्णाय चरण में प्रवेश कर रहा है यह चरण है वेक्शिनेशन का जैसे यहां जिक्र हुआ 16 जन्वरी से हम दुनिया का सबसे बड़ा टिका करन अभ्यान शुरू कर रहे हैं यह हम सभी के लिए गवरव की बात है कि जिन दो वेक्शिन को एमर्जन्सी यूज ऑथराईजिशन दिया गया है वो दोनों ही मेड इन इंडिया है इतना ही नहीं चार और वेक्शिन प्रोग्रेस में है और यह जो मैं करीब 60-70% काम पहले राउंड का होने के बाद बैठने की चरता इसलिए करता हूँ कि उसके बाद और वेक्शिन भी आजाएगी और जब और वेक्शिन आजाएगी तो हमें फ्यूचर क्या प्लान करने में वो भी एक बहुत बड़ी सुभीदा रहेगी और इसलिए सेकंड पार्ट इसका जो है जो हम 50 से उपर वालों के लिए जाने वाले हैं तब तक शायद हमारे पास और भी कुछ वेक्शिन आने की संभावनाएं है साथियों देश वासियों को एक प्रभावी वेक्शिन देने के लिए हमारे एक्श्पर्ट ने हर प्रकार की सावधानिया बरती हैं और अभी साइंटिफिक कॉम्यूनिटी के तरफ से विस्तार से हमें पताया भी गया है और आपको मालूम होगा मैं इस विशे में जब भी मुख्यमेंत्रियों के साथ बात हुई मैंने हमेशा एक ही जवाब दिया था कि इस विशे में हम जो भी निर्ने करना होगा वो साइंटिफिक कॉम्यूनिटी जो कहेगी वो ही हम करेंगे साइंटिफिक कॉम्यूनिटी को ही हम फाइनल वर्ड मानेंगे और हम उसी प्रकार चलते रहे हैं कई लोग कहते थे देखें दुनिया में वैक्षिन आ गई भारत क्या कर रहा है भारत हो रहा है इतने लाख हो गया इतना हो गया भारत कुछ को ऐसी भी चिलना हट हुई लेकिन फिर भी हमारा मत था कि इस साइंटिफिक कॉम्यूनिटी और जो इसके लिए जिम्मेबार लोग है उनकी तरफ से जब आएगा तभी हमारे लिए उचित होगा और हम उसी दिसा में चले हैं बड़ी बात जो मैं दोहराना चाहता हूँ कि हमारी दोनों वैक्षिन दुनिया की दूसरी वैक्षिन से जादा कॉस्ट इफेक्टिव है हम कलपना कर सकते हैं अगर भारत को कोरोना टिका करन के लिए विदेशी वैक्षिन पर पुरी तरह निर्भर रहना पड़ता तो हमारे क्या हालत होते कितनी बड़ी मुश्किल होती हम उसका अंदार लगा सकते हैं ये वैक्षिन्स भारत की स्थितियां और परिस्थितियों को देखते विए निर्मित की गई है भारत के टिका करन का जो अनुभाव है जो दूर सुदूर खेतरों तक पहुँचने की वबस्ताएं है वो कोरोना वैक्षिनेशन कारकम में बहुत उप्योगी सिद्ध होने वाली है साथियों आप सभी राज्यों के साथ सलाम श्वरा करके ही इत्ताय किया गया है कि टीका करन अभ्यान की शुरुवात में किसे प्राट्पिक्ता दी जाएगी हमारी कोशिच सबसे पहले उन लोगों तक कोरोना वैक्षिन पहुचाने की है जो देश वास्यों की स्वास्त सुरक्षा में जुटे हुए है जो हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं सरकारी हो या प्राइबिट पहले उनको टीका लगाया जाएगा इसके साथ साथ हमारे जो सफाई कर्मचारी हैं दूसरे फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं सैनिबल है पूलीस और केंद्रियबल है होम गाड है डिजास्टर मेरेजमेंट वॉलेंटियर समेथ तमाम सिविल डिफिन्स के जवान है containment और surveillance से जोड़े revenue कर्मचारी हैं ऐसे साथ्यों को भी पहले चर्णों में टीका लगाया जा रहा है देश के अलग-अलग राज्यों के health workers, frontline workers के संख्या देखें तो एक करीब करीब 3 करोर होती है ये तै किया गया है कि पहले चर्ण में इन 3 करोर लोगों को vaccine देने के लिए जो खर्च होगा वो राज्य सरकारों को वहन नहीं करना है भारत सरकार इसको वहन करेगी साथियों, vaccination के दूसरे चरण में वैसे एक प्रकार जो तीसरा चरण हो जाएगा लेकिन हम अगर इन 3 करोर को एक माने तो दूसरा चरण 50 वर्षे उपर के सभी लोगों को और 50 वर्षे नीचे के उन बिमार लोगों को जिनको संक्रमन का सबसे ज़्यादा खत्रा है उनको टिका लगाया जाएगा आप सभी परिचित है कि बीते कुछ हपतों में जरूरी इन्फास्ट्रक्टर से लेकर लोजिस्टिक तक की तरियाया सभी राज्यों और केंद्र सासित प्रदेशों के साथ विचार विमस करके लगातार मिटिंगे करके मोडिर्स बना करके इसको पुरा किया गया है देश के लगबग हर जिले में ड्राइरंस भी पुरे हो चुके हैं इतने बड़े देश में सभी जिलों में ड्राइरंस हो जाना ये भी अपने आप में हमारी काफी बड़ी कैपेबिलिटी को दिखाता है हमारी जो नई तैयारिया हैं जो कोवीड के एसोपीज हैं उनको अब हमें अपने पुरान अनुभवों के साथ जोड़ना है भारत में पहले से अनेक यूनिवर्सल इम्मिनाजेशन प्रोग्रेम अल्रेडी चल रहे हैं हमारे लोग बड़ी सफलता पुर्व कर भी रहे हैं मिसंस रुबेलार जैसी बिमारियों के खिलाब भी व्यापक केम्पिन हम लोग चला चुके हैं दुनिया के सबसे बड़े चुनाव और देश के कौने कौने तर पहुँचकर मद्दान की सुविदा देने का भी हमारे पास एक भहुत ही अच्छा अनुभव है इसके लिए जो बूत स्तर की रन्दिती हम बनाते हैं उसी को हमें यहां भी प्रयोग में लाना है सबसे हैं पहचान और मोनिटनिक को है जिनको टिका लगाना है इसके लिए आधुनिक टेक्लोलेग जा उप्योग करते हुए कोविन नाम का एक डिजिटल प्रेटफर्म भी बनाया गया है आधार की मदद से लाफार्तियों की पहचान भी की जाएगी और उनको दूसरी डोज समय पर मिले ये भी सुनिस्चित किया जाएगा मेरा आप सभी से विशेश आगर रहेगा कि टीका करन से जुड़ा रियल टाइम डेटा कोविन पर अपलोड हो ये सुनिस्चित करना है इससे जरासी चुख भियर इस मिशन को नुक्सान कौन सकता है कोविन पहले टिके के बाद एक डिजिटल वैक्सिनेशन सेटिफिकेट जनरेट करेगा लाभार्ति को ये सर्टिफिकेट टिका लगाने के बाद डिजिटली तुरंद देना जरूरी है ताकि उसे सर्टिफिकेट लेने के लिए फिर ना आना पड़े किसको टिका लग चुका है ये तो इस सर्टिफिकेट से पता चलेगा ही साथ ही दूसरी डोज उसको कब लगेगी इसके रिमाइंडर के रुप में भी ये काम करेगा दूसरी डोज के बाद फाइनल सर्टिपिकेट दिया जाएगा साथ कि भारत जो करने वाला है उसे दुनिया के अनेक देश फिर फॉलो करेंगे इसलिए हमारी जिम्मेदारी बहुत जादा है एक और अहमतात्य हैं जिसका हमें ध्यान रखना है दुनिया के पचास देशों में तीन-चार सब्ता से वैक्षिनेशन का काम चल रहा है करीब-करीब एक महिना हुआ लेकिन अब भी करीब-करीब ढाई करोड लोग ही वैक्षिन हो पाई है पूरी दुनिया में उनकी अपनी तैयारिये हैं उनका अपना अनुभव है उनका सामर्द है वो अपने तरीके से कर रहे हैं लेकिन अब भारत में हमें अगले कुछ महिनों में लगब तीस करोड आबादी के टिका करन का लक्षा सिल करना है इस चनोती का पुर्वानुमान लगाते हुए ही बीते महिनों में भारत ने बहुत व्यापक तैयारिया की है कोरोना की वैक्षिन से अगर किसी को कुछ असहत्ता होती है तो उसके लिए भी जरूरी प्रवंद किये गए है यूनिवर्सल इम्मुनाइजेशन प्रोग्रेम में पहले से ही इसके लिए एक मेकनिजम हमारे पास रहता है कोरोना टिका करन के लिए इसको और मजबुत किया गया है साथियों वैक्सीन और टिका करन के इन बातों के बीच हमें ये भी आद रखना है कि कोविट से जुड़े जो प्रोटोकॉल हम फॉलो करते आ रहे हैं उनको इस पूरी प्रक्रिया के दर्यान भी बनाए रखना है थोड़ा सा भी लूजनेस नुक्षान कर सकता है और यही नहीं जिनको टिका लगाया जा रहा है वो भी संक्रमन को रोकने के लिए जो सावधानिया हम लेते रहें उनको फॉलो करते रहें ये सुनिशित करना ही होगा एक और बात जिस पर हमें बहुत गंपीरता से काम करना है हर राज, हर केंद्रसासित प्रदेश को इस सुनिशित करना होगा कि अफ़ाओं पर वैक्सिन से जुड़े अप्रपचार को कोई हवा न मिले इपस और बढ़ से बात नहीं होनी चाहिए देश और दुनिया के अनेक सार्थी तत्व हमारे इस अभियान में रुकावट डालने की कोशिश कर सकते हैं कॉर्परेट कॉंपिटिशन भी इसमें आ सकती हैं कंट्री का प्राइड के नाम से भी आ सकता है बहुती चीज़े हो सकती हैं ऐसी हर कोशिक को देश के हर नागरिक तक सही जानकारी पहुचा कर हमें नाकाम करना है इसके लिए हमें धार्मिक और सामाजिक समस्ता हो NYK हो, NSS हो, Self-Help Groups हो, Professional Body हो Rotary, Alliance Club जैसे समस्ता है हो, Red Cross जैसे समस्ता है हो इन सब को हमने साथ जोड़ना है जो हमारी routine स्वास्त सेवा है, जो दूसरे तिका करना अभ्यान वो भी ठीक से चलते रहें, इसका भी हमने ध्यान रखना है क्योंकि हमें मालूम है कि हम 16 को शुरू कर रहे हैं लेकिन हमारी 17 को एक routine vaccine का भी date है तो इसलिए हमारा जो routine vaccine का काम चलता है वो भी कहीं damage नहीं होना चाहिए आखिरी मैं एक और गंबीर विशे के बारे में आप से जुरूर बात करना चाहता हूँ देश के नव राज्यों में बर्ड फ्यू की पुष्टी हुई है इस राज्य है करला, राजस्तान, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, हर्याना, उत्तर प्रदेश, मद्रप्रदेश, दिल्ली और महराष्ट्र बर्ड फ्यू से निपटने के लिए पशुपालन मंत्रलाई द्वारा कारिय योजना बनाई गई है जिसका ततपरता से पानन आवश्चक है इसमें डिस्टिक मेजिस्टेट की भी बड़ी भूमिका है मेरा आग्रह है कि प्रभावित राज्यों के मुख्यमंत्री साथी भी मुख्य सजीओं के माद्यम से सभी डिस्टिक मेजिस्टेट का मारदर्शन करे जिन राज्यों में अभी बड़्फ्यू नहीं पहुचा है वहां की राज्य सरकारों को भी पूरी तरह सतर्क रहना होगा हमें सभी राज्यों स्थानिय प्रशासन को वाटर बड़ीज के आसपास पक्षी बाजारों में, जू में, फॉल्ट्री फार्म इत्यादी पर निरंतन निग्रानी रखनी है ताकि पक्षियों के बिमार होने की जानकारी प्राथ्मिक्तापन मिले बड़्फ्यू की जानके लिए जो लेबोरेटरी हैं वहां समय पर सैंपल बेजने सही स्थिति का जल्दी पता लगेगा और स्थानिय प्रशासन भी उतनी ही तेजी से कारवाई कर पाएगा वन विबाग हो, स्वास्त विबाग, पशुपालन विबाग के बीच जितना अधिक कोडिनेशन होगा उतनी ही तेजी से हम बड़्फ्यू के नियंतरण में सफर होंगे बड़्फ्यू को लेकर लोगों में अफ़ाय नफ़ेलें इसे भी हमें देखना होगा मुझे पूरा विश्वास है कि हमारे एक जूट प्रयास हर चुनोती से देश को भार निकालेगा मैं फिर एक बार आप सब का बहुत आभारी हूँ और 60% काम होने के बाद हम दुबारा एक बार बैट करके रिव्यू करेंगे उस समय ज़रा विस्तार से भी बात करेंगे और तब तक कुछ नई वैक्षिन आ जाए तो उसको भी हम संग्यान में लेकर के आगे के अपने रन दीती बनाएंगे बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका